हाय बच्चों, वेलकम टू कोडर। तो बच्चों हमारा नेक्स्ट ट्यूटोरियल है वो है Spring Framework Architecture. तो स्टार्ट करते हैं Spring Framework Architecture. और बच्चों अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel Coder Java tutorial. Okay बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं हमारा। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि हम Spring Framework Architecture के बारे में डिटेल्ड में वीडियो लेके आएंगे और जो भी हमारे स्प्रिंग फ्रेमवर्क के अंदर कंटेनर होते हैं हम उनके बारे में भी बात करेंगे, डिटेल्ड में बात करने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। और सबसे पहले हम बात करने वाले हैं core मॉड्यूल के बारे में। तो core कंटेनर के अंदर हमारा core मॉड्यूल होता है, ये हमारा core कंटेनर होता है, इसके अंदर हमारा core मॉड्यूल होता है। तो core मॉड्यूल हमारा क्या करता है इसके लिए हम बात करेंगे। The Spring container is at the core module. जो हमारा core मॉड्यूल होता है इसके अंदर हमारा एक स्प्रिंग कंटेनर होता है। अब हमारा जो स्प्रिंग कंटेनर होता है वो क्या काम करता है इसके बारे में भी हम देखते हैं। The Spring container is responsible to create objects, wire them together and manage them from creation until destruction. यहां पर आपको पता होगा कि स्प्रिंग कंटेनर जो होता होता है इसके अंदर हमारे ऑब्जेक्ट्स क्रिएट होते हैं, इसी के अंदर वो हमारे ऑब्जेक्ट वायर होते हैं और वायर होने के बाद में सारी प्रोसेस कंप्लीट होती है और उसके बाद में यहीं से हमारे ऑब्जेक्ट का डिस्ट्रक्शन होता है, मींस डिस्ट्रॉय होते हैं। तो किसके यहाँ पर आपके core मॉड्यूल के अंदर स्प्रिंग कंटेनर होता है, core मॉड्यूल के अंदर स्प्रिंग कंटेनर होता है और स्प्रिंग कंटेनर हमारा यहाँ पर यहाँ पर थ्री वर्क्स करता है। पहला हमने बात करी क्रिएट ऑब्जेक्ट, दूसरा वायर करता है और तीसरा हमारा डिस्ट्रॉय करता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप नोट कर सकते हैं। अगर आपसे इंटरव्यूअर पूछे कि भैया स्प्रिंग कंटेनर के वर्क क्या होता है तो आप बोल सकते हैं It's responsible to create object, wire them and destroy. अब यहाँ पर वायरिंग होती है, वो हम एक डिटेल्ड वीडियो लेके आएंगे आने वाले समय में, आपको मिलने वाला है। तो वायरिंग के बारे में बात करेंगे कि वायरिंग क्या होती है, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे, तो आप और अच्छे से समझ सकोगे। इसलिए मैं बोलता हूं कि कोडर का जो भी वीडियो आता है आप उसके साथ देखते रहिए, बने रहिए, तो कि आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलने वाला है हर चीज़ के बारे में। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, the Spring container utilize dependency injection to manage objects that make up an application. Means क्या बोल रहा है, द जो हमारा स्प्रिंग कंटेनर होता है यूटिलाइज, किसको यूटिलाइज करता है, डीआई को, to manage object that make up an application. जो आपकी एप्लीकेशन बनाता है उसको मैनेज करता है। और कौन मैनेज करता है, स्प्रिंग कंटेनर। किसको, यूटिलाइज डीआई, जो आपकी डीआई को यूज करता है। डीआई मतलब क्या होता है, डिपेंडेंसी इंजेक्शन। मतलब आप लोग जानते होंगे कि हमारा जो नॉर्मल प्रोग्रामिंग होती है उसमें हम लोग क्या बना करते हैं, ऑब्जेक्ट बनाते हैं, ऑब्जेक्ट के थ्रू प्रोग्राम बनाते हैं। प्रोग्राम जो हमारा बनता है, एक प्रोग्राम दूसरे प्रोग्राम पर डिपेंड होता है, क्योंकि हम वहां पर टाइटली कपल्ड कोडिंग करते हैं। मतलब वहां पर हम ऑब्जेक्ट्स डिपेंडेंसी होती है, अगर हमारा एक ऑब्जेक्ट्स में कुछ गड़बड़ होता है या हम उसको हटाते हैं तो क्या होता है, हमारा प्रोग्राम, पूरा प्रोग्राम इन्फेक्ट होता है, इफेक्ट होता है सॉरी। तो अगर मान लो आप स्प्रिंग फ्रेमवर्क का यूज करते हो तो स्प्रिंग फ्रेमवर्क का जो मेन यूज है वो है डीआई। डीआई मतलब डिपेंडेंसी इंजेक्शन, मतलब आपके ऑब्जेक्ट की डिपेंडेंसी को इंजेक्ट करना, हटाना। मतलब इसका ये होने वाला है, यहाँ पर हम लूज कपलिंग करने वाले हैं, लूज कपलिंग प्रोग्रामिंग करने वाले हैं। इससे क्या फायदा होने वाला है, इससे ये फायदा होने वाला है कि अगर हम यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं, उसके बाद में एक दूसरा ऑब्जेक्ट बनाते हैं, तो यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट पर डिपेंड नहीं करेगा। इन फ्यूचर अगर हम हमारी एप्लीकेशन के अंदर कुछ ऑब्जेक्ट को डिलीट करते हैं, एडिट करते हैं या अपडेट करते हैं, तो इसका फर्क आपके दूसरे ऑब्जेक्ट पर नहीं पड़ेगा। इसका फायदा ये होता है कि इससे आपको हर जगह प्रोग्राम में चेंज नहीं करना पड़ेगा। इससे क्या होगा, आपकी कोडिंग का परफॉर्मेंस बढ़ेगा और आप इससे ये भी फायदा होता है कि आपको बार-बार डिपेंडेंट नहीं होना पड़ेगा एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट पर। इसलिए हमारा स्प्रिंग फ्रेमवर्क पिक्चर में आया, क्योंकि इसके अंदर हमारा डीआई होता है, डी डिपेंडेंसी इंजेक्शन। तो डीआई के लिए मैं अलग से एक पूरा सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, उसमें आपको आईओसी बताऊंगा, इन्वर्सन ऑफ कंट्रोल, उसके अंदर डीआई समझाऊंगा, कितने टाइप की डीआई होती है ये भी मैं बताऊंगा, तो आप उसके लिए वेट करिए।
तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और इसके बाद जो आपका इंपॉर्टेंट आता है core के बाद में आता है बीन मॉड्यूल। तो बीन के लिए मैं केवल यहाँ पर इतना बताऊंगा कि बीन मॉड्यूल के अंदर हमारी बीन फैक्ट्री होती है और बीन फैक्ट्री का हम यूज करते हैं हमारी प्रोग्रामिंग करने के लिए। अब यहाँ पर मैंने लिखा है preferred when the resource are limited such as mobile device applet based application. यहाँ पर जब भी हम मोबाइल या एप्लेट बेस्ड एप्लीकेशन का यूज करते हैं तो यहाँ पर बीन फैक्ट्री का हम यूज करते हैं। तो बीन फैक्ट्री हमारी क्या होती है, तो इस पे भी हमें डिस्क्राइब करेंगे पूरा वीडियो। बस आप यहाँ समझो कि हमारी यहाँ पर बीन मॉड्यूल होता है, इसके अंदर हमारी क्या होती है, बीन फैक्ट्री होती है। इसके बाद मैं बात करूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं, context. तो अब यहां पर लिखा हुआ है build on the solid base provided by core and bean module. देखो भैया यहाँ पर कुछ नहीं हो रहा है बिल्ड, मतलब यहाँ पर हमारे जो बीन और core मॉड्यूल के अंदर जो भी फंक्शनैलिटी होती है वो बिल्ड कहाँ पर होती है, context के अंदर जाकर बिल्ड होती है। इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है builds on the solid base provided by the core and bean module and it medium to access any object defined and configured. उसके बाद में Context Modules के अंदर हमारा एक ApplicationContext container होता है और इस कंटेनर के अंदर हमारी डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस होती है। तो यहाँ पर जो हम यहाँ पर दिख रहा है आपको, यहाँ पर तीन क्लासेस दिख रही है, file system XML application context, class path XML application context and web XML application context. तो देखते हैं ये क्या काम करती हैं। तो यहाँ पर आपको जैसा दिख रहा है Spring's more advance container, this include all functionality of bean factory. देखो मैंने आपको जैसा बताया, इससे लास्ट में मैंने हमने देखा Beans के अंदर बीन फैक्ट्री होती है, तो इसका यूज कहां पर हम करते हैं, Context Modules के अंदर करते हैं। और Context Modules के अंदर हमारा क्या होता है, ApplicationContext container होता है। The most commonly used implementations are, क्योंकि हमारी क्लासेस हैं और इनको हम इंप्लीमेंट करते हैं, तो पहला हमारी यहाँ पर क्लास कौन सी है, file system XML application context. इसका हम यूज क्या करते हैं, load definitions of the bean from the XML file, need to provide full path of XML file. इसके अंदर हम फुल पाथ देते हैं किसका, एक्सएमएल फाइल का। उसके बाद ये सेकंड जो हमारी होती है ये भी वही सेम काम करती है, load definitions of bean from the XML file, does not need to provide the full path, it will work with the XML file in the class path. ये आपको नोट कर लेना है।
और थर्ड जो है हमारा web XML application context, load the XML file with definitions of all bean from within a web application. तो आपको ये चीजें नोट कर लेना है। Load the XML file within definition, तीनों लोड का वर्क करती हैं, तीनों बीन को लोड करती हैं, डेफिनेशन प्रोवाइड करती हैं, लेकिन यहाँ पर एक में फुल पाथ देना पड़ता है, एक में आपको फुल पाथ नहीं देना पड़ता है, और जो लास्ट वाला है all the bean from within a web application, ये काम करती है। इसके बाद में नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं बच्चों। तो यहाँ पर आप बात करेंगे Spring Framework Architecture के अंदर हमारा जो तीसरा कंटेनर है वो हमारा होता है डेटा एक्सेस इंटीग्रेशन कंटेनर। तो इसके अंदर आप देख रहे होंगे सबसे पहले आपको JDBC दिख रहा है, तो JDBC के बारे में बात करते हैं। Provide a JDBC abstraction layer for the removes the need to JDBC related coding। मतलब क्या हो रहा है, एब्स्ट्रैक्शन का आपको सभी को मालूम है, hide the implementation, showing the functionality, मतलब क्या होता है, hide the unwanted, hide the implementation मतलब unwanted things and showing the functionality, मतलब यहाँ पर भी ये हो रहा है। अगर यहाँ पर जो हम JDBC लेयर का यूज कर रहे हैं तो इसमें से क्या होगा कि आपको JDBC की जो मेन फंक्शनैलिटी कोड है वो यहाँ पर शो करेगा और जो बैकग्राउंड में कोडिंग है वो ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड में रहेगी, बस आपको एज ए टेम्पलेट इसका यूज करना है, जिसको हम JDBC टेम्पलेट भी बोलते हैं। मतलब यहाँ पर अगर आपको किसी फाइल से कनेक्शन बनाना है तो केवल आपको कनेक्शन वाला लाइन लिखना पड़ेगा, आपको यहाँ पर कनेक्शन ऑटोमेटिकली मिल जाएगा, आपको पूरा कोड नहीं करना पड़ेगा कि किस तरीके से। आपको पता है, आप पुराने JDBC के वीडियो देख सकते हो, उसमें हमने 5 स्टेप्स देखी थी कि किस तरीके से हम JDBC का कनेक्शन लिखते हैं, तो आपको सारी कोडिंग नहीं करना पड़ेगी, यहाँ पर आपको एक लाइन में वर्क हो जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा है वो है ORM। ORM आप लोगों को पता है ऑब्जेक्ट रिलेशन मैपिंग। ORM के अंदर हम provide integration layer for popular object related mapping, मतलब और object relation map sorry object relational mapping जो हमारी एपीआई होती है वो होती है जेपीए होती है, जेडीओ होती है, हाइबरनेट होती है एंड आईबेटिस होती है, ठीक है। तो ORM के अंदर हमको यहाँ पर इंटीग्रेशन लेयर मिलता है। ये सारी एपीआईज के साथ आप हमारे स्प्रिंग फ्रेमवर्क के अंदर हाइबरनेट से इंटीग्रेशन कर सकते हैं, जेपीए से कर सकते हैं, जेडीओ से कर सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट लेयर होता है, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसके बाद में the OXM provide an abstraction layer that support object XML mapping implementation for J A, JAXB, Castor, XML Bean, JIBX and Extreme। तो यहाँ पर OXM layer abstraction provide करता है, मतलब आप केवल इनकी फंक्शनैलिटी यूज कर सकते हैं, पूरा कोड लिखने की आवश्यकता नहीं है।
ये आपको OXM provide करता है। इसके बाद में अगर मैं बात करूं जावा मैसेज सर्विस की, तो future for producing and consuming message के लिए हम JMS का यूज करते हैं। उसके बाद मैं बात करूं ट्रांजैक्शंस के बारे में, तो transactions module support programmatic and declarative transaction management for classes that implemented special interfaces and for all your POJO classes. जो भी हम पोजो क्लासेस बनाएंगे उसके अंदर हम ट्रांजैक्शंस का यूज करते हैं और ट्रांजैक्शंस का यूज हम यहाँ पर जो हमारी एंटरप्राइज एप्लीकेशंस होती हैं उसके लिए हम करते हैं। ठीक है, तो एंटरप्राइज एप्लीकेशंस के जब बारे में बात करेंगे तो आपको मैं डेफिनेटली बताऊंगा किस तरीके के ट्रांजैक्शंस हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं। उसके बाद में नेक्स्ट वीडियो पे, सॉरी नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पे आपको क्या मिलने वाला है बच्चों, स्प्रिंग फ्रेमवर्क के बारे में, आर्किटेक्चर के बारे में। यहाँ पर जो लास्ट आपका मॉड्यूल है वो है Web एमवीसी एंड रिमोटिंग। तो आप जानते होंगे web and remoting is very important. Web और रिमोटिंग मॉड्यूल का यूज हम स्प्रिंग Web एप्लीकेशन बनाने के लिए करते हैं और उसके अलावा हम इसके लिए रिमोटिंग एप्लीकेशंस बनाते हैं जिसको हम जिसको हम क्या बोलते हैं, एंटरप्राइज एप्लीकेशंस भी बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बच्चों हम देखते हैं the web module provide the web module provide basic web oriented integration feature, multiple file upload functionality and the initialization of the IOC container using servlet listener and a web oriented application context. ये कौन सा प्रोवाइड करता है, ये Web मॉड्यूल प्रोवाइड करता है। इसके बाद बात करें Servlet मॉड्यूल को, तो the web servlet module content Spring MVC implementation for web application. अगर आपको स्प्रिंग एमवीसी के बारे में फुल डिटेल वीडियो चाहिए तो हमने वो सीरीज लॉन्च कर रखी है, तो आप सर्च कर सकते हैं spring MVC video tutorials in Hindi, तो आपको coder in CoderJavaTutorial के लिंक मिल जाएगी, तो बच्चों आप देख सकते हैं। उसके बाद में जो थर्ड है वो है आपका web strut module content the support classes for integration a classes Struts web tier within a Spring application. मतलब स्प्रिंग Web एप्लीकेशन के अंदर हम यहाँ पर स्ट्रट, Struts को भी बना सकते हैं और इसके अंदर बहुत सारी हमारी इंटीग्रेशन क्लासेस होती हैं, तो उसका सपोर्ट कौन करता है, हमारा Struts मॉड्यूल करता है। उसके बाद में लास्ट में बात करूं पोर्टलेट के बारे में, तो the web portlet module provide the MVC implementation to the used in a portlet environment and mirrors the functionality of web servlet module. तो यहाँ पर बच्चों आपने एक चीज देखी कि जो हम जब भी हम Web से रिलेटेड बात करने वाले हैं, तो Web की अगर मैं बात करूं, देखो आप एक चीज यहाँ पर देखने वाले हैं, अगर मैं Web एप्लीकेशन के बारे में बात करूं या एंटरप्राइज एप्लीकेशन के बारे में बात करूं, तो data access integration and web MVC remoting is very important. और अगर मैं बात करूं आपके आईओसी कंटेनर के बारे में, जिससे हम लोग आ, क्या बनाने वाले हैं, जिससे हम डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनाने वाले, Web एप्लीकेशन बनाने वाले हैं, तो उसके अंदर हमारा Core कंटेनर भी यूज होता है। AOP एक्सपेक्ट और इंस्ट्रूमेंटेशन, Instrumentation पर एक नया वीडियो आएगा, तो उस पर हम देखेंगे कि हमारा AOP क्या होता है, Aspects क्या होते हैं, तो इसको हम इन फ्यूचर में देखने वाले बच्चों। तो बच्चों आज के लिए इतना काफ़ी है। आप लोग इस चीज़ को ध्यान से पढ़ें, इंटरव्यू के लिए आप प्रिपरेशन करें, और आप अगर इन ट्यूटोरियल्स को ध्यान से करते हैं, पढ़ते हैं, तो आपको सारी चीज़ें प्रॉपर समझ में आ जाएंगी। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए कोडर के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद।